देखिए students हम start करें आपकी कौन से exercise miscellaneous किसकी chapter number 2 की ठीक है तो हम miscellaneous exercise करें वो भी कौन से chapter के आपकी chapter number 2 की तो हम देखेंगे इसमें क्या दिया है आपको first question आप देखिएगा the relation f is defined by fx is recurs to this the relation g is defined by gx is recurs to this show that f is a function and g is not a function तो हमने show करना है इसमें बच्चो कि क्या आपका f जो है वो एक function है जबकि g आपका function नहीं है तो देखिए fx लिख लिए है मैंने आपका और gx लिख लिख लिए है मैंने आपका है ना तब देखिए आप क्या कर रहा हूं में इसमें यह जो value दे रखिए आपको 3 से less than or equals to a या 0 से greater than or equals to 0 के इन दोनों में common value देख रहे हैं बच्चो यहाँ पर 3 आपकी इस वाले में भी आ रही है उपर वाले में भी नीचे वाले में भी आ रही है तो आप F3 find कीजिए बच्चो एक बार उपर वाले के according यानि की 3 रखे इसमें तो 3 का square कितना हो आपका 9 एक बार नीचे वाले के according यानि 3 into 3 पुट किया तो 9 तो आप देखे मैं क्या लिख रहा हूं बच्चो इसमें न कि आपने जब domain 3 पुट किया तो image क्या आई 9 यहाँ पर भी 9 ही आई है न तो लिखा मैंने domain of fx has unique image where x belongs to 0,10 देख लीजिए आप इसमें 0,10 इसलिए बोला है मैं therefore f is a function तो f क्या है आपका function है अब बात है आपकी g की तो g में मैंने 2 क्यों निकाला 3 क्यों निकाला इसमें क्यों क्यों क्योंकि इसमें बच्चो जो common value वा आपकी क्या है तो एक बार मैं g2 find करूंगा उपर वाले के according एक बार नीचे वाले के according तो देखिएगा जब मैंने उ उपर वाले के coding लिए तो G2 की value कितनी है आपकी 2 का square 2 के square का मतलब वो आपका 4 इसी तरह से आप देख सकते हैं बच्चों इसमें क्या आपका G2 नीचे वाले के coding की है तो 3 into 2 तो कितना है आपका 6 अब आप इसमें क्या करेंगे domain of GX has no unique image when x equal to तो आप देख सकते हैं जब आप x equal to लिख रहे हैं तो unique image नहीं आ रही बल्कि एक बार 4 आगे एक बार 6 आगे यानि more than 1 ही में जा रही है therefore G is not a function बच्चों simple एकदम second question में आपको fx दे रखा ये x square और ये value आपसे पूछिए तो ये value find करने के लिए कितना आसानी से आपको कर सकते हैं देखिएगा f1.1 तो f1.1 का मतलब है 1.1 रखा मैंने और square के square फिर है minus f1 तो f1 के लिए मैंने क्या किया आपर 1 रखा तो 1 के square और नीचे जो तो आप वही लिख दिया मैंने 1.1 minus 1 अब आप देख सकते हैं इसको a मान लीजिए इसको b to a square minus b square लेट कर लीजिए एक बारी plus एक बारी minus तो ये minus वाला दोनों आपके cancel होगे उपर नीचे वाले ये और ये आपका 1.1 plus 1 बच्चा आपका ये देखिए रहा और square plus कर देंगे तो क्या आजाएगा आपका 2.1 आजाएगा थर्ड कॉक्षन में आपको fx दिया है और domain पूछा आपसे बच्चो कि domain क्या होगा तो आप देख सकते हैं कि domain क्या होगा आप इसमें आराम से बता सकते हैं क्या आपका बच्चो इसमें कोई not equals to 0 होगा और अगर upon में भी है और root में भी है बच्चो आपका है ना upon में भी है और root में भी है तो उस condition में आपका fx क्या होगा आपका सिर्फ greater than 0 होगा तो यहाँ पर आप देखी नीचे वाला जो आपका upon में आ रहा है तो यह 0 नहीं होगा तो मैंने क्या किया नीचे वाली value लिखी जो equation दे रिखी not equals to 0 अब इसको factorize कर लिया इस ability middle term से यह तो आप से आता है quadratic equation को solve किया यह आ गया तो यहाँ से आपका x not equals to 6 आ रहे और x not equals to क्या रहे आपका 2 आ रहे तो इसका मतलब यह हो कि domain कुछ भी हो सकता है कोई भी real number हो सकता है इन दो numbers को चोड़कर यानि 2 को और 6 को and accepted 2 and 6 अब आप देखिएगा fourth question में fourth question में आपको बता देता हूं बच्चो इसमें क्या पूछा है fourth question में आपको यह दे रखा है fx की value दिये root में x minus 1 और domain और range दोनों पूछे है तो अब आपको पता है domain find करने के लिए आप क्या करेंगे बच्चो square root में अगर है तो यह 0 और greater than 0 होगा तो x यह minus 1 दर रहकर plus हो गए है तो यहाँ पर x की value होगी 1 और more than 1 तो इसके मतलब domain क्या होगे बच्चो आपका 1 से लेकर up to infinitive क्योंकि 1 से more than भी हो सकता है closed interval में आएगा क्योंकि है equal भी है ठीक है यह तो आपका domain होगे बच्चो अब हम क्या करते थे आपका किसके लिए range के लिए हम fx को y लेट कर लेते थे y को लिए आगे आपका और यहाँ से x find करेंगे तो क्या करेंगे squaring on both sides यहाँ पर y square आगे यहाँ पर rooted गए x minus 1 बच्चा अब आप देखिए x तो जहाँ है मही रहा minus का मने इसके पार जाकर क्या होगे plus तो x equal क्या है y square plus 1 आगे बच्चो अब मुझे x की value पता है भी उपर निकाली थी मैंने क्या x की value 1 और greater than 1 तो आपने हाँ पर क्या किया x के place पर क्या लिख दे यह लिख दे दे देखिए यह भी क्या है 1 और greater than 1 है 1 से 1 cancel आपका तो y square आपका क्या है आपका greater than or equals to 0 है तो यह किसकी definition होती थी बच्चो आपकी जब किसी भी number का square करने पर 0 या 0 से ज्यादा है तो वे real number होता है यानि कि y belongs to क्या करेगा r y belongs to r हो गया real number में belong करेगा but starting वाली condition भी देखनी पड़ती है यहाँ रेंज में तो आप देखिए y तो है y के value किसमें आ रही है root में root की value तो आपकी 0 और more than 0 होगी तो आप देखिए यहाँ तो आपका y आ रहा है r लेकिन यहाँ पर आ रहा है आपका 0 और more than 0 तो इन दोनों में common क्या है आपका इन दोनों में common यह होगा आपका 0 और more than 0 तो range क्या होगी आपकी 0 या 0 से ज्यादा कहां तक आपकी up to infinity तक कुक्ष नमबर 5 आपको यह दे रखा है और इसमें भी आपसे domain और range पूछे हैं तो बच्चो modulus function के अंदर हमेशा domain क्या होता है real number कुछ भी put कर सकते हैं आप और range हमेशा क्या होती है आपकी domain किसमें आपकी modulus में क्या होती है 0 और more than 0 नहीं के up to infinity तो इसमें तो कुछ करके नहीं दिखाना हमने सीधा सीधा लिख सकते हैं बहुत ही आराम से लिख सकते हैं बच्चो है ना अब आप देखिएगा next इसमें कुछ नंबर 6 है देखिए कुछ नंबर 6 आप रीड कर दीजिए let f is equals to x, x square upon 1 plus x square such that x belongs to r be a function from r into r यानि real से real में ही है ना real number से real number में ही है आपका function determine the range of f तो इस function के आपको क्या find करनी है range find करनी है देखिए तो देखिए बच्चो x, तो यह क्या होगा y ही तो होगा x, y होता है ना तो यह y के एक को लिख दिया मैंने आपका अब यहां से मेरा x find करना है तो मैंने cross multiplication की यह x square इदर आकर यह हो गया और y की होई तो y और y की x square जी तो x square y आगया आपका अब यहां से मुझे क्या चाहिए x की value चाहिए तो x square यही रहा यह plus का इदर आकर minus हो गया और यह y सामने ही है अब इन दोनों में से क्या common आ रहे बच्चों आपका x square common आ रहे x square common तो 1 minus y बच्चा अब यह x square आपका क्या होगा यह क्या हुआ यह क्या हुआ 1 minus y अपोन में चला गया अब square हट है तो सामने वाली चीज़ की इसमें गई बच्चों आपकी square root में अब आप यहाँ पर समझनी कोशिश कीजिएगा अगर यह square root में है उपर वाला square root में है तो 0 और more than 0 हो गया नीचे वाला क्या है आपका square root में भी है और नीचे भी है तो इसका मदब क्या होगा यह सिर्फ greater than 0 होगा तो यहाँ से y उदर जागर यह निकलेगा कि y जो है 0 और 0 से ज्यादा होगा लेकिन 1 से कम ही कम होगा यह नीचे यह आगया आपका है ना तो range क्या होगी बच्चो आपकी range होगी 0 से लेकर 1 तक 0 पर closed interval जबके 1 पर आपका open interval देखे आप इसमें 7th question में बच्चो 7th में हमें क्या दे रखा है इसने let f g such that r tends to r be defined respectively by f x is equals to x plus 1 g x is equals to 2 x minus 3 find f plus g f minus g and f upon g तो यह मैंने आपको example कराया इसका ठीक है आप देख लीजिएगा exercise 2.3 में जो है questions भी है और examples भी होगी उसके तो आप इससे previous video देख लीजिएगा इस chapter की तो आपको पतल जाएगा कैसे होगा है ना अब आप देखिए question number 8 यह आपका homework हो गया question number 7 अब question number 8 में आप देखिएगा let f is equals to 1,1 2,3 0, minus 1 minus 1, minus 3 be a function from z to z defined by f x is equals to a x plus b for some integers a, b determine a, b तो आप देखिएगा यह आपको दे रखा है ठीक है और यह functions के आपको क्या दे रखा है function from z to z defined भई यह आपका यह function है जो की z to z में और यह defined इससे किया गया है ना integers integer में ही है तो आप देख सकते हैं इसको कैसे करूँगा मैं बहुत easiest way में देखिए बच्चो यह आपको function दिया है यह आपको क्या दिये है यह भी आपको इतना से क्या है इसकी roster form दिये है तो अब आप देखिए गज़ाद यहां से इसमें कि अगर मैं क्या करूँ इसमें से कोई भी value पुट करूँ यह पुट कर दूँ x की जगा यह y की जगा है यह यह रख दूँ y का मतलब fx बच्चो है न तो आप देखिए यह यह रख सकता हूँ यह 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 तो easy value यह वाली है यह तो 0 हो गया तो b की value यहां से minus 1 आगे बच्चो अब b की value हो गई अब आप इसमें कोई और सी value रख सकते हैं कोई सी भी रख दीजिए तो आप देखिए पहली वाली ही रख रहा हूँ में x के place पर 1 यह रहा आपका और fx के place पर भी क्या रख रहा हूँ में 1 बच्चो त यह प्लस माइनस माइनस का वन हो गया भी यह माइनस अनुदर जाकर क्या हो जाएगा plus तो a की value कितनी आगी आपकी 2 आगी a और b दोनों find होगे बच्चो आपके आराम से देखिएगा कुक्ष नमबर 9 let r be a relation from end to end defined by r is equals to a,b such that a,b belongs to n and a is equals to b square are the following true तो आपको बताने क्या है true है यह जो आपको तीन conditions दे रखी है justify your answer in each case और हर एक case में आपको आपका answer justify भी करना है देखिएगा अच्छा कुक्ष ने आपका r आपको यह दे रखा है और पूछा है a,a belongs to r क्या a,a belongs to r में जबके a और b दोनों किस में ब्लों करते है और n यानि natural number में for all a belongs to n मैंने लिखा no क्यों लिखा बच्चो क्योंकि यह देखिए 2,2 अगर में लगाऊ 2,2 मैंने लिखा not belongs to r क्यों क्यों क्योंकि यहाँ पर अगर में 2 रखूं और यहाँ पर भी 2 रखूं b के place पर भी तो 2 इकल 2 का square बच्चो नहीं होता यह reason हो गया ठीक है आप चाहिए 3,3 रख लीजिए ना इस तरह से अब आप देखिएगा बच्चो इसमें second part में लिखा है if a,b belongs to r implies b, belongs to r मैंने लिखा no वो इसलिए लिखा मैंने कि अगर मैं 4,2 लेट कर लूं a,b इस तरह से लेने के व 4 इकल 2 square होता है हांजी होता है ठीक है बट क्या है आपका 2,4 या नहीं 2 इकल 4 square नहीं होता बच्चो तो क्या है आपका अगर a,b belong करेगा भी तो जरूरी नहीं कर रहा है तो यह वाला भी no हो गया आपका है ना कि true नहीं है अब आप देखिएगा आप इसमें third part a,b belong कराना ह a,c belongs to r यह चेक करना है एक तरह से ना यह दोनों सही लेने हमने तो मैंने क्या किया बच्चो 4 और 2 लिया जिससे की 4 equal 2 square आए फिर 2 और क्या लिया क्योंकि a,b,b,c लेना है फिर 2 और उसका square root लिया यानि की root 2 तो 2 equal root 2 का square होगे आपका तो दोनों सही है अब हमने चेक करना ह क्या चेक करना है a,c a,c मतलब 4,root 2 तो क्या 4 के equal आपका root 2 का square होता है नहीं होता तो यह भी आपका क्या है गलत है जो आपको दे रखा है उसने ठीक है इसमें भी बच्चों आपको क्या बताना है true false बताना है अगर a की value यह है b की value यह है और f आपको यह दे रखा है उसने पूछा है f is a relation from a to b क्या f is a relation a to b में तो देखा मैंने मैंने लिखा true क्यों लिखा मैंने क्योंकि यहां देखिएगा बच्चों f is a subset of a to b और every value of x belongs to a and y belongs to b दोनों में साब कुछ भी समझ सकते हैं कि क्या आपका अगर आप a to b निकालेंगे तो a to b यानि a to b फाइन करेंग तो f जब हमारा क्या है subset a to b का तो इसका मतलब ही क्या relation a to b में और आप यह भी कह सकते हैं कि हर एक यह domain जो है वो किसमें ब्लोंग कर रहे हैं a में और हर एक range जो है वो किसमें ब्लोंग कर रहे हैं आपकी b में तो इसका मतलब यह a to b में ही आपका क्या एक relation है आप देखिए 1,5, 2,9, 3,1, 4,5, 2,11 2,9 भी है और 2,11 भी है यानि कि 2 की आपकी more than one image है तो यह क्या है function नहीं है false 2 has more than one image therefore f is not a function तो इसका मतलब यह function नहीं है बच्चो देखिए आप कुछ नमबर 11 let f be the subset of z to z defined by f is the case to a b, a plus b a और b दोनों ब्लोंग कर दें आपके z में यानि इंटीजर्स में is f a function, क्या f x function है from z to z, justify your answer मैंने लिखा put a equals to 0, b equals to 0 a और b मैंने दोनों 0 लिए तो यहां a into b कितना है आप देख लीजिए यानि a b, 0 into 0, 0 और a plus b कितना है आपका यानि 0 plus 0, 0 तो इसका मतलब जब मैंने यह value रखी domain की तो range की आई आपकी 0 0 पर 0 आई तो 0, 0 अब आप देखेगा मैंने put किया a equals to 0 and b equals to 1 तो जब आपने a into b find किया तो a into b कितना है बच्चों आपका अभियान से देखिए 0 into 1 यानि 0 लेकिन जब आपने 0 plus 1 किया यानि a plus b तो 1 आया तो 0 पर 1 देखेए students 0 पर 0 आ रही है एक बार image और 0 पर एक बार क्या रही है 1 इसका मतलब क्या हुआ 0 has more than 1 image therefore f is not a function इसलिए f हमारा function नहीं होगा आप समझ सकते हैं बहुत आराम से ठीके अब आप देखिए का इसमें क्या कहा है उसने question number 12 में question number 12 आपको दिया है a is equals to this f such that a tends to n fn the highest prime factor of n तो fn बताने आपने find करना है बच्चो तो देखिएगा आप इसमें बच्चो कि n तो आपके यह है एक, दो, तीन, चार, पाँच, फाइव वैल्यूस दे रखिए तो इनके prime factors देखने लेकिन कैसे highest तो आप देख सकते है highest prime factor of 9, 9 का prime factors क्या होगा, वैसे prime factor 9 में एक अकेला 3 आता है ठीक है, तो क्या है आपका 3 जो हो highest भी हो गया अब आप 10 में देखिए, 10 के factors में 2 भी आता है, 5 भी आता है, दोनों यही क्या है आपके prime numbers है लेकिन 2 और 5 में greatest को ने 5 तो 5 लिखा 11 का 11 आगए आपका आप देखे 12, तो 12 में क्या है 2B factor है 3 भी है होने को तो 4 भी है लेकिन वो prime नहीं है 6 भी है वो prime नहीं है, 12 भी है वो prime नहीं है लेकिन 2 और 3 आपके 2 factor इसके prime है और उनमें 2 और 3 में greatest को ने 3 तो 3 लिख दिया और 13 का सीधा 13 ही आ गया तो बच्चों बता सकते हैं range को उची थी आप से उसने range क्या हो गई आपकी क्या आपका दीखे 3, 5, 11 3, 5, 11 और 3 तो repeat हो गए तो 13 तो 3, 5, 11 और 13 ये chapter हमारा complete होगे बच्चों बिलकुल अच्छे से और ये last कुक्षिन आपका कुक्षिन नमबर 12 बहुत ज्यादा important कुक्षिन आपका द्यान दखिएगा